नमस्कार मेरे दोस्तों आज देखिए हम आप लोग को इतनी खुबशूरत इस ब्लॉग में जो मेरा ब्लॉग बनने आया है वो इसलिए मैं बना रहा हूं मेरे दोस्तों मैं आप लोग को ओचीज दिखाऊंगा जिसमें इटा बनता है वो भठ्था दिखाऊंगा उस इटा का थोड़ा थोड़ा सा सीन आप लोग को दिखाई दे रहा होगा मुचा सा अगर यहां से नहीं दिख रहा तो मैं आप लोग को दिखा देता हूं यहां देखिए थो जो जिसमें मसे मतलब मटकी निकाल के इटा बनाया गया वह चीज आप लोग को देखिए यह देखि है हम चलते हैं उसी के पास चलेंगे आप लोग हमारे साथ बने रही है और आपको फूरा दिखाएंगे किस तरीके से इटा निकलता है किस तरीके से वहाँ पर इटा डाला जाता है किस तरीके से पकता है और जो चिमनी है जिसको इसको कहते हैं भठा और चिमनी कहते हैं गाव democrat देता हो जो यहान पर बेचा जाता है झाल यहांसे जो लोग खरीद के लेकर जाते हैं यहाँ आप लोग को साथ है तो डिखा गहाँ मतलब वहां पर सब्सक्राइब लुएana हमको क्योंकि नया-nyay blog channel मैं बनाया हूं तो इसको सपोट करें और सपोट करने के बाद आप लोग को एक से एक चीज नया चीज़ दिखांगा एह देखिए यहां पर जहां मैं बचला हूँ यह देखिए यह जो है इसके अन्दर मेरे दोस्तों इसके अंदर इसके अंदर इटा रखा गया है और इटा ये पक चुकी है अभी भठा बंद इसलिए क्योंकि बर्सात का सीजन है तो इसी में बंध है यह दोस्तों यह बूर्ज खलीफा है यह देखिए यह दम पूरा हम यह यहाँ पर पूरा आप और आपको किलियर दिख रहा है इटा किस तरीके से दिखता है देखिए कैसे रखा जाता है उसको कैसे बनाया जाता है कैसे इसको फिल्टर करके उसके बाद किसको आग जला कर कैसे पकाते हैं देखिए यहां पर देखिए इसके अंदर इटा ने अब इसके उपर हम चढ़े ह यह तरीके से यहाँ पर सजाया गया है इस इटे को रखा गया है यह देखिए कि इसको सपोर्ट करके एतनी अच्छी तरीकी से रखा जाता है कि मतलब जैसे कहते हैं कि इसके उपर चढ़ जाते तब भी गिरता नहीं है और इसी चीमिनी से जो है मतलब धूवा निकलता है जो पकाया जाता है यही इटे से जो है जो घर बनते है सारी जगहा ओ घर बनता है और देखिए ऐसे हमारे पेच को फालो करिए और आपको हम दिखाते रहेंगे अच्छे चीज अच्छे चीज बहुत बहुत धन्यवाद